दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में पंचवर्षीय योजनाओं से संबंधित 50 ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स कवर कराऊंगा जो कि 100% पूछे जाने वाले प्रश्न हैं। प्यारे दोस्तों, पंचवर्षीय योजना एक ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप चाहे किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं, हर शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा जाता है पंचवर्षीय योजना से। अभी SSC GD का जैसे एग्जाम चल रहा है, उसमें हर एक शिफ्ट में क्वेश्चन आ रहे हैं। मैं 50 ऐसे क्वेश्चन कवर कराऊंगा, अगर आपने पूरी वीडियो को एंड तक देख लिया एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, ये गारंटी है मेरी। तो पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा। सातवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर हर एक स्टूडेंट को कमेंट बॉक्स में बताना है। इसका सही उत्तर वीडियो के दौरान बताया जाएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, उदारीकरण की नीति किस दौरान लागू हुई थी? मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। देखिए, सही आंसर रहेगा आठवीं पंचवर्षीय योजना, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा आपका बी राइट आंसर। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है, आठवीं पंचवर्षीय योजना से भारत में अपनाई गई योजना का प्रकार क्या था? राइट आंसर रहेगा आगमनात्मक योजना, यानी कि राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है भाई। तीसरा क्वेश्चन है, भारत की पहली पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? बहुत बार ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में, बहुत बार। सही उत्तर रहेगा हेरोड डोमर मॉडल पर, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा ए, तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर है, किस कार्यक्रम ने गरीबी हटाओ का नारा दिया? तो राइट आंसर रहेगा पांचवी पंचवर्षीय योजना ने, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। पांचवा क्वेश्चन है, कृषि उत्पादन ने किस योजना अवधि में नकारात्मक वृद्धि दर्ज की? तो सही उत्तर रहेगा तीसरी पंचवर्षीय योजना में, यानी कि C is the right answer. मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स इन सभी सब्जेक्ट की एक मास्टर PDF मैं आपको प्रोवाइड करा देता हूं मात्र एक सौ सत्तर रुपये में। पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा, फटाफट आप पूरा सिलेबस कवर कर पाएंगे एक सौ सत्तर रुपये में। डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर पर मास्टर PDF का लिंक मिलेगा, लिंक पर क्लिक करना है, पेमेंट करना है, PDF आपको तुरंत ही मिल जाएगी। छठा क्वेश्चन है, भारत की पहली पंचवर्षीय योजना कब शुरू हुई थी? तो ये तो बेसिक सा क्वेश्चन है, मुझे लगता है हर एक स्टूडेंट बता देगा। तो ये योजना शुरू हुई थी दोस्तों, अ, 1951 में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा।
सातवां क्वेश्चन है, भारत में हरित क्रांति पर कौन सी पंचवर्षीय योजना केंद्रित है? तो हरित क्रांति पर कौन सी पंचवर्षीय योजना दोस्तों केंद्रित है? राइट आंसर रहेगा चौथी पंचवर्षीय योजना, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। आठवां क्वेश्चन है, किसने भारत में पंचवर्षीय योजना की अवधारणा पेश की? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा जवाहरलाल नेहरू जी ने, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा आठवें क्वेश्चन का सही उत्तर। जिसमें पंचवर्षीय योजना में भारत ने मिश्रित अर्थव्यवस्था का विकल्प चुना, तो सही आंसर क्या रहेगा? दोस्तों सही उत्तर रहेगा दूसरी पंचवर्षीय योजना में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। दसवां क्वेश्चन है, भारत की पहली पंचवर्षीय योजना का मुख्य लक्ष्य क्या था? ये सारे क्वेश्चंस डायरेक्टली पूछे गए, गए हैं अभी तक, जितने भी एग्जाम दोस्तों अलग-अलग हुए हैं सारे के सारे क्वेश्चंस आ चुके हैं, एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो अभी तक एग्जाम में ना आया हो। तो भारत की पहली पंचवर्षीय योजना का जो मुख्य उद्देश्य था दोस्तों वो था कृषि का विकास। दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। ग्यारहवां क्वेश्चन है, किस देश ने भारत ने पंचवर्षीय योजना का को अपनाया है? राइट आंसर रहेगा दोस्तों रूस से, यानी कि D is the right answer. बारहवां क्वेश्चन है, योजना आयोग का गठन कब किया गया? दोस्तों योजना आयोग का गठन किया गया था 15 मार्च 1950 में, यानी कि सी राइट आंसर। तेरहवां क्वेश्चन है, दूसरी पंचवर्षीय योजना में किस क्षेत्र को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई? तो दूसरी पंचवर्षीय योजना में दोस्तों प्राथमिकता दी गई थी उद्योग को, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा आपका बी राइट आंसर। 14 है, भारत की पंचवर्षीय योजना की अंतिम स्वीकृति कौन देता है? सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक भी करते चलिए दोस्तों, शेयर भी करना अपने दोस्तों के साथ में, और अभी तक जितनी भी वीडियो अपलोड हो चुकी है उनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है भाई, वहाँ से सारी वीडियोस देख सकते हैं। 14 क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा राष्ट्रीय विकास परिषद, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। किन्होंने पीपल्स प्लान पेश किया था?
राइट आंसर रहेगा एम एन रॉय ने। पंद्रहवें का राइट आंसर ए हो जाएगा। सोलहवां क्वेश्चन है, पहले तीन पंचवर्षीय योजनाओं के विकास के लक्ष्य क्या थे? राष्ट्रीय आय दोस्तों सही आंसर रहेगा। सत्रहवां क्वेश्चन है, पहली बार निजी क्षेत्र को प्राथमिकता दी गई सार्वजनिक क्षेत्र की तुलना में। दोस्तों राइट आंसर रहेगा सातवीं पंच पंचवर्षीय योजना, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा। अट्ठारहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सही रूप से मेल खाता है? अट्ठारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा तो चौथी पंचवर्षीय योजना 1969 से 74 बिल्कुल सही है। पांचवी पंचवर्षीय योजना 1974 से 1979 बिल्कुल सही है। आठवीं पंचवर्षीय योजना 1992 से 1997 बिल्कुल सही है। तो ये सभी दोस्तों सही है। अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी। उन्नीसवां क्वेश्चन है, किसे भारतीय आर्थिक योजना का जनक कहा जाता है? राइट आंसर रहेगा सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया, यानी कि राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। बीसवां क्वेश्चन है, विकास का एलपीजी मॉडल तक तत्कालीन वित्त मंत्री द्वारा शुरू किया गया था। मनमोहन सिंह जी द्वारा, यानी कि बी सही आंसर रहेगा बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। इक्कीसवां क्वेश्चन है, भारत सरकार की बारहवीं पंचवर्षीय योजना ने किस विकास दर के लिए निर्णय लिया है? राइट आंसर रहेगा 8.2 परसेंट के लिए दोस्तों ए राइट आंसर रहेगा इक्कीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। बाईसवां क्वेश्चन है, न्यूनतम जरूरत कार्यक्रम पहले वर्ष में पेश किया गया था। पांचवी पंचवर्षीय योजना में दोस्तों एक सेकेंड, न्यूनतम जरूरत कार्यक्रम पहले वर्ष में पेश किया गया था, पांचवी पंचवर्षीय योजना ही होगा, बट ऑप्शन में नहीं है दोस्तों, तो इसको फिफ्थ कर लेते हैं, फर्स्ट वाले को फिफ्थ, ठीक है, तो ये राइट आंसर ये हो जाएगा। बाकी आप ध्यान रखिएगा, अगर इसमें ऑप्शन में नहीं है मिसप्रिंट हो सकती है। पांचवी पंचवर्षीय योजना सही आंसर रहेगा। तेईसवां क्वेश्चन है, सामाजिक न्याय और इक्विटी के साथ विकास पर ध्यान केंद्रित किया गया था।
नौवीं पंचवर्षीय योजना में, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा। चौबीसवां क्वेश्चन है, पांचवी पंचवर्षीय योजना किसने तैयार की? राइट आंसर रहेगा दोस्तों डी डी धर ने। चौबीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, यह आपको याद रखना है। पच्चीसवां क्वेश्चन है, नौवीं पंचवर्षीय योजना पर मुख्य फोकस था। तो राइट आंसर रहेगा सामाजिक न्याय और इक्विटी के साथ विकास। तो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों बी। छब्बीसवां क्वेश्चन है, भारत की बारहवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य विषय क्या था? सही आंसर रहेगा न्याय और न्याय और इक्विटी के साथ विकास, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, जनता सरकार द्वारा किस वर्ष रोलिंग योजना शुरू की गई थी? योजना सर्जन पर ध्यान केंद्रित किया गया था। तो राइट आंसर रहेगा 1978 से 1983, 1978 से 1983, यानी कि दोस्तों यहाँ पर भी एक छोटा सा मिसप्रिंट है हमारा, सी ऑप्शन राइट आंसर रहेगा, तो सी को करेक्ट कर लीजिए, है ना। ये दो ऑप्शन हमारे सेम हो गए, मतलब इनमें से एक करेक्ट कर लीजिए कोई भी। 1978 से 1983 रहेगा। 28 है, जवाहर योज, रोजगार योजना को कब शुरू किया गया था? सातवीं पंचवर्षीय योजना, यानी कि दोस्तों राइट आंसर सी हो जाएगा। पंचवर्षीय योजना को गाडगिल योजना के नाम से भी जाना जाता है। पंचवर्षीय किस पंचवर्षीय योजना को दोस्तों? तो राइट आंसर रहेगा चौथी पंचवर्षीय योजना को, बी करेक्ट आंसर रहेगा। तेज, अधिक समावेशी और सत विकास किस पंचवर्षीय योजना का मुख्य विषय था? राइट आंसर रहेगा बारहवीं पंचवर्षीय योजना, यानी कि तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। इकतीसवां क्वेश्चन है, भारत का योजना आयोग था एक गैर संवैधानिक निकाय, ठीक है, एक गैर संवैधानिक निकाय, यानी कि दोस्तों राइट आंसर बी हो जाएगा, यह आपको याद रखना है। बत्तीसवां क्वेश्चन है, योजना आयोग के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? गुलजारी लाल नंदा दोस्तों सही आंसर रहेगा।
तैंतीसवां क्वेश्चन है, सातवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था? खाद्य काम और उत्पादक, यानी कि बी राइट आंसर। नाबार्ड किसके दौरान स्थापित किया गया था? दोस्तों वेरी वेरी important मार्क कर लेना, नाबार्ड की स्थापना हुई थी छठी पंचवर्षीय योजना के दौरान, यानी कि बी राइट आंसर। भारतीय स्वतंत्रता के पचासवें वर्ष में शुरू की गई योजना थी। तो नौवीं पंचवर्षीय योजना दोस्तों पैंतीसवें का सही आंसर सी हो जाएगा। छत्तीसवां क्वेश्चन है, इसकी अवधि पूरी होने से पहले किस पंचवर्षीय योजना को समाप्त कर दिया गया था? पांचवी पंचवर्षीय योजना को, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा। आर्थिक नियोजन को संदर्भित करता है संसाधन का आवंटन, यानी कि दोस्तों बी राइट आंसर हो जाएगा। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना पर मुख्य फोकस था सभी क्षेत्र में समावेशी विकास। अड़तीसवें का दोस्तों राइट आंसर डी हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय योजना की विशेषता नहीं है? तो केंद्रीकृत योजना, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा। चालीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना को बड़ी विफलता माना गया? चौथी पंचवर्षीय योजना को दोस्तों डी राइट आंसर। फोर्टी वन है, किस पंचवर्षीय योजना ने विकास के ग्यारह संकेतक पेश किए आर्थिक विकास? तो दसवीं पंचवर्षीय योजना राइट आंसर रहेगा। राष्ट्रीय विकास परिषद में होते हैं रोजगार आयोग के सदस्य और राज्यों के मुख्यमंत्री, तो दोनों ही रहेंगे, राइट आंसर सी। कब योजना अवकाश घोषित किया गया था?
तीसरी योजना के बाद, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा। 44 है, सामान्य तौर पर हमारी पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य हमारे देश को एक दर्जा दिलाना है। सही उत्तर रहेगा विकसित देश, यानी कि बी राइट आंसर। गांधीवादी योजना किसके द्वारा प्रस्तुत की गई थी? एम एन रॉय द्वारा, यानी कि ए राइट आंसर रहने वाले दोस्तों। रोलिंग प्लान किस पंचवर्षीय योजना के बाद बनी? पांचवी पंचवर्षीय योजना के बाद दोस्तों, सी सही उत्तर रहेगा। 47 है, कौन सी पंचवर्षीय योजना सामाजिक न्याय और इक्विटी के साथ विकास पर केंद्रित थी? नौवीं पंचवर्षीय योजना दोस्तों सही उत्तर रहेगा। भारत की दूसरी पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? तो महालनोबिस मॉडल पर दोस्तों अड़तालीसवें का बी राइट आंसर हो जाएगा। वेरी वेरी important है, एग्जाम में जरूर आता है। 49 है, आर्थिक योजना है। आर्थिक योजना है दोस्तों समवर्ती सूची, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा 49 का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर 50 है, आर्थिक सुधार उन्नीस सौ इक्यानवे में नरसिम्हा राव सरकार द्वारा पेश किए, किए गए थे। तो आठवीं पंचवर्षीय योजना यानी कि सी राइट आंसर रहेगा पचासवें क्वेश्चन का सही उत्तर। इक्यावनवा क्वेश्चन है, आर्थिक योजना एक अनिवार्य विशेषता है। समाजवादी अर्थव्यवस्था, यानी कि इक्यावनवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। योजना आयोग के अंतिम उपाध्यक्ष कौन थे? मोंटेक सिंह अहलूवालिया, यानी कि right answer is option D. बीस सूत्री कार्यक्रम किस वर्ष में शुरू किया गया था?
राइट आंसर रहेगा 1980, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। प्यारे दोस्तों 53 में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर बताइएगा। और भारत की पंचवर्षीय योजनाओं को अंतिम स्वीकृति कौन देता है, ये आपके लिए आपका टेस्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर PDF को जरूर ले लीजिए, इसमें सारे सब्जेक्ट आ जाएंगे। लाइफ टाइम के लिए ये PDF आप रख सकते हैं, कितनी बार भी पढ़ सकते हैं, मात्र एक सौ सत्तर रुपये में। PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह मिलेगा। लिंक पर क्लिक करना है, पेमेंट करना है, PDF आपको तुरंत ही मिल जाएगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।